हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? कैसी चल रही है नीट की प्रिपरेशन? तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे प्लेटीहेलमिन्थ के इम्पोर्टेंट फीचर्स, उसके कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और उसके कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में, और नीट पी वाई क्यू जो इस टॉपिक से पूछे गए हैं उसके बारे में। तो इसके लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। तो देखो बच्चों, जो प्लेटीहेलमिन्थ है उसका सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर ये है कि इसके अंदर फ्लेम सेल्स पाया जाता है। फ्लेम सेल्स करता क्या है? तो ये ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन दोनों में हेल्प करता है। फ्लेम सेल्स ऐसा सेल है जो ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। आगे चल के यही फ्लेम सेल हम लोगों के अंदर किडनी में कन्वर्ट हो गया, लेकिन जो काम हमारे अंदर किडनी करता है वही काम प्लेटीहेलमिन्थ के अंदर फ्लेम सेल्स करता है। ठीक है, ये इसका मेन फीचर है। इसके अलावा इसको, इसका कुछ कॉमन, प्लेटीहेलमिन्थ के अलावा कुछ कॉमन नेम नाम है। इसको हम लोग फ्लैट वॉर्म भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? जब भी पढ़ो तो ये सोचो कि तुम क्यों पढ़ रहे हो। अगर तुम बायो पढ़ रहे हो तो क्यों पढ़ रहे हो, उसी तरह अगर इसको हम लोग फ्लैट वॉर्म बोल रहे हैं तो क्यों बोल रहे हैं। तो देखो बच्चों, जिस दिन तुम्हें खुद से तुमने क्यों वाला सवाल किया और अगर तुमने उसका जवाब दे दिया तो समझो कि तुमने ढंग से पढ़ाई की है, तुमने ईमानदारी से पढ़ाई की है, तुमने बेईमानी नहीं की है खुद के साथ। इसको फ्लैट वॉर्म इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड इसका बॉडी होता है। मतलब ये हुआ कि तुमने रिबन देखा है, लड़कियां जो लगाती हैं, जिनसे चोटी बनाती हैं, तुम्हें याद होगा, तो जो रिबन होता है वो इस तरह का होता है, ठीक है, पतला रहेगा, फ्लैट रहेगा। तो एक तो वो डॉर्सली और वेंट्रली ये पतला फ्लैटेंड रहता है, इसलिए इसको हम लोग फ्लैट वॉर्म बोलते हैं। इसके अलावा कुछ इसके एक और इम्पॉर्टेंट फीचर ये है कि ये एंडोपारासाइट मोस्टली होते हैं। यहीं पे animal kingdom में ही एक ऐसा फाइलम है जो कि टोटली एक्टोपारासाइट होता है, वो मैं आपको बताऊंगी जब वो फाइलम आएगा, लेकिन ये टोटली एंडोपारासाइट होता है। इसके अलावा दूसरा कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है जो कि एंडोपारासाइट टोटली रहेगा। फाइलम की मैं बात कर रही हूँ, बी रिमेंबर। अगर एक्सक्लूसिव फीचर की बात करें तो प्लेटीहेलमिन्थ एंडोपारासाइट होता है, ठीक है, ज़्यादातर। इसके अलावा जो फ्लैटी फ्लैट मतलब प्लेटीहेलमिन्थ है उसका कुछ कॉमन फीचर है, जैसे कि बायलेटरल सिमेट्री होगा। सिमेट्री क्या होता है उसकी वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, पहले आप वो समझ लेना एक बार। अगर नहीं समझ में आती है, समझ में आती है तो अच्छी बात है, नहीं तो एक बार आप पहले सिमेट्री क्या होता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक डिप्लो और डिप्लोब्लास्टिक क्या होता है, सिलोम क्या होता है, ये सारी चीज़ें अगर समझ में आती है तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आती है तो आप पहले वो वीडियो मेरे चैनल पे जा कर के देख लो, क्योंकि अगर ये क्लियर नहीं रहेगा तो आपको सिर्फ रटना पड़ेगा।
ठीक है, तो देखो बच्चों ये एसिलोमेट होता है। सिलोम तीन तरह का होता है, एसिलोमेट, स्यूडोसिलोमेट और ट्रू सिलोमेट। तो ये प्लेटी हेलमिंथ जो है वो एसिलोमेट है, स्यूडोसिलोमेट एस्के हेलमिंथ को बोलते हैं, और एस्के हेलमिंथ का बाद जितने भी और फाइलम आए हैं वो सारे के सारे सिलोमेट होते हैं। तो यहाँ से ये याद रखना कि एसिलोमेट होता है। इसके अलावा इसमें ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन आया है। कहने का मतलब ये हुआ कि इसके अंदर ये पहला ऑर्गेनिज्म था जिसके अंदर ऑर्गन आ चुका है। ठीक है, इसके अंदर एक और ख़ास बात है कि इसके अंदर हुक और शक, शकर्स पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये पैरासिटिक फॉर्म में, जैसे हुक ये ऐसा मतलब एनिमल है कि वो इस तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसकी वजह से वो अपने होस्ट से इस तरह से फंसा लेता है अपने होस्ट को। तो ये दोनों चीज़ होंगा इसमें। इसके अलावा सम ऑफ देम ऑब्जर्व करता है न्यूट्रिएंट्स होस्ट से डायरेक्टली, उसके बॉडी सरफेस पे चला जाएगा और खुद ऑब्जर्व कर लेगा न्यूट्रिशन को। इसके अलावा फर्टिलाइजेशन की अगर बात करें तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन, याद करो टीनोफोरा के अंदर फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल हो रहा था। रीज़न मैंने आपको बताया था कि टीनोफोरा पानी के अंदर पाया जाता है, इसलिए जहाँ पर भी पानी प्रेजेंट रहेगा, एनिमल पानी के अंदर रहेगा, मोस्ट प्रोबेबल है कि वहाँ पे फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा। अब से ये की पॉइंट है, रट लो। और यहाँ पे इंटरनल क्यों हो रहा है? क्योंकि ये बॉडी, ये एनिमल प्लेटी हेलमिंथ टोटली पानी के अंदर नहीं रहता है, ये बाहर भी रहता है, इसलिए इसके अंदर फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा। इसके अलावा डेवलपमेंट, इसमें मेनी लार्वल स्टेज, इसके अंदर बहुत सारे लार्वा बनते हैं तब डेवलपमेंट होता है, यानी कि डेवलपमेंट की अगर बात करें तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, डायरेक्ट नहीं है। इसके अलावा इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, देखो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से मैंने बोला था ना कि पी वाई क्यू एम आया हुआ था नीट में कि प्लानेरिया जो होता है उसके अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी पाई जाती है। की पॉइंट है कि प्लानेरिया में के अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी पाई जाती है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अलावा कुछ एग्जाम्पल्स हैं, फॉर एग्जांपल ये रहा टीनिया टैपवर्म जिसको हम लोग बोलते हैं, this is the example figure of tapeworm. तो और इसके अलावा फैस्क्योला, फैस्क्योला मतलब कि लिवर फ्लक, ये, ये भी हमारा इसी के अंदर आता है। तो this is all about platyhelminth. मिलते हैं अगले वीडियो में, that is going to be aschelminth. Video अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।